हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? दोस्तों, कल मैंने आपसे यूएन के बारे में बात किया था और यूनियन यूएन से रिलेटेड जो कॉन्सेप्ट जो था, कॉन्सेप्चुअल जो क्वेश्चन थे जो और उसके जो आंसर थे वो डिटेल में हमने उस पर बात किया था। दोस्तों, आज मैं आपसे PARLIAMENT के सिलसिले में आज मैं बात करूँगा। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन में वो कौन सा पार्ट है और वो कौन सा आर्टिकल है जिसमें PARLIAMENT के बारे में बात किया गया है, और फिर उसके बाद मैं आगे बढ़ करके जो लोकसभा और जो राज्यसभा है, PARLIAMENT का जो दो हिस्सा है, उसमें से आज मैं राज्यसभा के बारे में बात करूँगा। और मैं ये कोशिश करूँगा कि फैक्ट्स कम से कम आए, क्योंकि जो बीपीएससी रिलेटेड जो एग्ज़ाम जो होते हैं, जो कंडक्ट किए जाते हैं, उसमें फैक्ट्स से ज़्यादा कॉन्सेप्ट पर ध्यान दिया जाता है। इसीलिए मैं ये कोशिश करूँगा कि जो आज का ये जो वीडियो है और उसमें जो राज्यसभा से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन आंसर का जो सेशन मैं अभी आपके सामने पेश करूँगा, रिप्रेजेंट करूँगा, उसमें ज़्यादातर कोशिश जो मैंने ये की है कि वो क्वेश्चन वो जो कॉन्सेप्चुअल हो, ताकि वो जो कॉन्सेप्ट हमारा जो है वो थोड़ा सा बड़ा क्लियर हो जाए। तो सबसे पहले हम ये देखते हैं दोस्तों कि वो कौन सा आर्टिकल है। तो मैं ये बता दूँ कि आर्टिकल 79 से 122 यानी उनासी से लेके 122 आर्टिकल, जो तकरीबन जोड़ा जाए तो 43 आर्टिकल होते हैं। ये आर्टिकल में आ, हमारे PARLIAMENT के बारे में बात किया गया है, हमारी संसद के बारे में बात किया गया है। अगर हम देखें तो ये जो है <clears throat> जैसा कि आप जानते हैं, कोई भी अदना सा तालिब इल्म जो है कॉन्स्टिट्यूशन जिसने पढ़ा है वो बता जानता है ये बात को कि जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन के पाँचवें पार्ट में ये पा, पाँचवें पार्ट में ये आर्टिकल मौजूद है, उनासी से लेकर के 122 तक। तो दोस्तों, अब मैंने जैसा कि आपको बताया कि आज मैं PARLIAMENT से रिलेटेड बात करूंगा। तो सबसे पहले ये देख लें कि ये PARLIAMENT जो हमारे जो देश में है और वो PARLIAMENT का मतलब क्या है और PARLIAMENT की ज़िम्मेदारी क्या है और PARLIAMENT का काम क्या है। तो मैं इसके बारे में कुछ फैक्ट बताने से ज़्यादा अच्छा है कि मैं कुछ आपसे क्वेश्चन करूं और फिर उस क्वेश्चन के बदले में मैं जो आंसर दूंगा तो उससे आपके जहन में जो भी क्वेरी है, जो भी सवालात हैं, उसका पूरा का पूरा जवाब आपको मिल जाएगा। तो सबसे पहले हम आते हैं भारत में कौन सा फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है। सबसे पहला जो क्वेश्चन है कि भारत में जो गवर्नमेंट है वो गवर्नमेंट किस तरह की है, यानी भारत में PARLIAMENT फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है या फिर भारत में प्रेसिडेंट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है या कोई अदर फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है। तो दोस्तों, भारत में जो फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है वो पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, जो कि हमने ब्रिटेन से लिया है। और आपके जहन में ज़रूर ये सवाल पैदा हो रहा होगा तो फिर प्रेसिडेंट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट ये क्या है। दोस्तों, प्रेसिडेंट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट का मतलब ये होता है कि कोई ऐसा देश जहाँ पर जो सर्वो सर्वा, जहाँ पर जो एक अहम जो जो पद होता है वो और जो <clears throat> होता है वो प्रेसिडेंट का होता है। तो ऐसा नहीं है कि हमारे देश में प्रेसिडेंट का पद जो है वो अहम नहीं है, बल्कि वो सबसे अहम पद, सबसे बड़ा पद वही है। लेकिन यहाँ पर जो काम का, जो एग्जीक्यूटिव में जो काम जो करता है वो प्रेसिडेंट से ज़्यादा हमारे यहाँ PARLIAMENT करती है और, और PARLIAMENT ही हमारे प्राइम मिनिस्टर को चुनती है। इसी वजह से वो हमारा जो है, हमारा जो इंडिया है वो पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, जो कि इन्फ्लुएंस्ड है ब्रिटिश PARLIAMENT से। और रही बात कि वो कौन सा देश है जहाँ पर प्रेसिडेंट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, तो वो है अमेरिका। क्योंकि आप जानते हैं कि अमेरिका में कोई भी प्रेसिडेंट के अलावा कोई जो पूरे काम जो है प्रेसिडेंट करता है और वहाँ पर कोई भी प्रधानमंत्री का पद वहाँ पर मौजूद नहीं है। आगे चलते हैं दोस्तों दूसरे सवाल की तरफ कि राज्य सभा को पहली बार फॉर्म कब किया गया। यहाँ पर ये बड़ा एक फैक्ट वाला एक सवाल है, तो मैंने सोचा है कि दो तीन जो फैक्ट हैं वो भी मैं लेता चलूँ, लेकिन आगे जो भी क्वेश्चन आंसर जो होंगे वो थोड़ा फैक्ट से ज़्यादा वो वो कॉन्सेप्ट पे होंगे। तो कुछ सवालात हैं जो मैंने कोशिश की है ताकि जो छोटे-छोटे जो फैक्ट हैं वो फैक्ट को भी मैं कवर करता चलूँ। तो सबसे पहला सवाल ये है कि राज्य सभा को पहली बार कब फॉर्म किया गया, कब इसकी स्थापना की गई और उसकी पहली बैठक कब हुई और पहली बार उसकी अध्यक्षता किसने की। तो उसको इसका जवाब है कि इसका फॉर्मेशन 3 अप्रैल उन्नीस सौ बावन को किया गया, इसकी पहली बैठक 13 मई उन्नीस सौ बावन को ही और उसकी पहली बार अध्यक्षता सर्वपल्ली, डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन साहब ने की। डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन के बारे में आप जानते हैं कि वो हिंदुस्तान के सबसे पहले वाइस प्रेसिडेंट थे और हिंदुस्तान के दूसरे जो <clears throat> वो प्रेसिडेंट भी रहे हैं। तो सबसे पहले अध्यक्षता उन्होंने की है, क्योंकि आप जानते हैं दोस्तों कि हमारे देश में जो राज्य सभा है और लोकसभा है, तो लोकसभा का जो अध्यक्ष होता है वो स्पीकर कहलाता है और राज्य सभा के जो अध्यक्ष होते हैं उनको हम चेयर चेयरमैन कहते हैं राज्य सभा के। और वो चेयरमैन जो होते हैं वो देश के वाइस जो प्रेसिडेंट होते हैं, वो राष्ट्रपति जो होते हैं वही वहाँ के उस राज्य सभा के वो चेयरमैन कहलाते हैं। तो चूँकि पहले जो है राष्ट्रपति वाइस प्रेसिडेंट वो हमारे डॉक्टर राधाकृष्णन साहब हैं, इसी वजह से हमारे राज्य सभा के भी पहले सभापति यानी हमारे राज्य सभा के पहले चेयरपर्सन वो भी डॉक्टर राधाकृष्ण सर्वपल्ली राधाकृष्णन साहब हैं। दोस्तों इसी तरह से एक और बड़ा फैक्ट फैक्चुअल एक क्वेश्चन है कि काउंसिल ऑफ स्टेट को राज्य सभा का नाम कब दिया गया। दोस्तों आपको मालूम होना चाहिए कि राज्य सभा का नाम बाद में दिया गया है, पहले राज्य सभा को हम काउंसिल ऑफ स्टेट के नाम से जानते थे। तो ये कौन सा डेट है जिस डेट में काउंसिल ऑफ स्टेट को राज्य सभा का नाम दिया गया और फिर वो कौन सज्जन थे, वो कौन थे जिन्होंने काउंसिल ऑफ स्टेट को राज्य सभा का नाम दिया। तो दोस्तों ये बड़ा आसान सा ये जवाब है, हर कोई जानता है और ये सब कई मरतबा रेलवे और इसी तरह से एसएससी और दीगर और दारोगा के जो एग्जामिनेशन हुए उसमें ये सब कई मरतबा ये सब फैक्चुअल सवालात आए भी हैं। तो इसीलिए थोड़ा सा इनको भी देख लेते हैं कि कभी कभार फैक्ट भी बीपीएससी हमसे पूछ लेता है। तो काउंसिल ऑफ स्टेट को जो राज्यसभा का दोस्तों जो नाम दिया गया है वो 23 अगस्त उन्नीस सौ चौवन को दिया गया है। 23 अगस्त उन्नीस सौ चौवन से पहले राज्यसभा नाम की कोई चीज़ हिंदुस्तान में नहीं थी, बल्कि उसको हम काउंसिल ऑफ स्टेट कहते थे, जो कि अंग्रेज़ों के ज़माने से ये नाम चला आ रहा था। लेकिन इसको सर्वपल्ली राधाकृष्णन साहब ने पहली मरतबा तेईस अगस्त उन्नीस सौ चौवन को उन्होंने ये नाम दिया गया। क्यों उन्होंने ये दिया? क्योंकि सबसे पहले हमारे चेयरपर्सन जो हैं राज्यसभा के वही थे, लिहाजा ऑटोमेटिकली ये बात समझ में आती है कि उन्होंने ही इसको नाम दिया गया होगा। दोस्तों, जैसा कि हमने अभी आपको बताया कि हमारे जो इंडिया का जो कॉन्स्टिट्यूशन है, उस कॉन्स्टिट्यूशन में जो आर्टिकल जो है वो 395 है, तीन सौ पंचानवे है। तो बड़ा एक फैक्ट, फैक्चुअल एक सवाल बनता है कि वो कौन सा आर्टिकल है जिस आर्टिकल में PARLIAMENT के बारे में बात की गई है। तो चूँकि हम PARLIAMENT के बारे में अभी आपसे डिस्कस कर रहे हैं, क्योंकि राज्यसभा के बारे में पूरा फोकस हमारा होगा और राज्यसभा PARLIAMENT का हिस्सा है। आप जानते हैं कि PARLIAMENT का जो हिस्सा होता है वो लोकसभा है और राज्यसभा है और इसी तरह से प्रेसिडेंट है। अभी मैं आपको बताऊंगा कि वो कौन सा आर्टिकल है जिस आर्टिकल के मुताबिक सवाल कई मरतबा आए हैं कि वो कौन सा आर्टिकल है जिस आर्टिकल के मुताबिक जो PARLIAMENT जो होता है वो तीन चीज़ों से मिल करके बना है। तो मैं अभी उससे रिलेटेड, उस आर्टिकल से रिलेटेड आपसे आगे चल करके मैं सवाल करूँगा, लेकिन यहाँ पर मैं क्लियर इसलिए कर रहा हूँ कि मैं PARLIAMENT के बारे में हम लोग अभी पढ़ने जा रहे हैं और इसलिए जानना ज़रूरी है कि वो कौन सा आर्टिकल है जिस आर्टिकल में PARLIAMENT से रिलेटेड बात की गई है। तो दोस्तों वो कुल तैंतालीस आर्टिकल हैं जो 79 से लेकर के 122 तक, यानी उनासी से लेकर के 122 तक हैं। और ये जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें 22 पार्ट हैं, तो ये कौन से पार्ट में है? तो ये पाँचवें पार्ट में है, ये फाइव पार्ट में है, यानी फाइव पार्ट और आर्टिकल जो है वो उनासी से लेकर के 122 तक। लिहाजा अभी जितनी भी बातें आएंगी दोस्तों, आप गौर करेंगे तो आपको ये पता चल जाएगा कि जितनी भी अभी बात होगी राज्यसभा से रिलेटेड, वो कहीं ना कहीं आर्टिकल उनासी से लेकर के 122 के बीच ही में ये बात होगी। मैंने, मैं इस वजह से क्लियर कर रहा हूँ ताकि आपका एक कॉन्सेप्ट बनता चला जाए, क्योंकि आर्टिकल उनासी, आर्टिकल 78 या 77 से रिलेटेड कुछ भी अभी मैं आपके सामने डिस्कस नहीं करने जा रहा हूँ, या फिर आर्टिकल 122 के आगे 123 से भी रिलेटेड कोई भी आर्टिकल अभी के डिस्कशन में नहीं आएगा। ये फिर सिर्फ 79 से लेकर के 122 तक आर्टिकल ही हमारे अभी डिस्कशन में आएगा, क्योंकि हम PARLIAMENT के बारे में पढ़ने के लिए जा रहे हैं और PARLIAMENT ही का एक हिस्सा राज्यसभा है और हम राज्यसभा ही से रिलेटेड आज बात करेंगे। लोकसभा इसके बाद वाले वीडियो में इंशाअल्लाह अगर वक्त मिला तो कल हम उस पर डिस्कशन करेंगे। तो दोस्तों इसी आर्टिकल से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन है आपसे, जैसे कि एक क्वेश्चन आपके सामने है कि आर्टिकल 79, 79 के तहत PARLIAMENT किन तीन चीज़ से मिलकर बना है। दोस्तों अभी मैंने आपसे कहा था, अभी क्वेश्चन भी मैंने किया था कि वो कौन सा आर्टिकल है जिस आर्टिकल के मुताबिक PARLIAMENT तीन चीज़ों से मिलकर के बनाया है, तो उसका जवाब मैंने खुद क्वेश्चन में दे दिया है कि आर्टिकल 79 के तहत PARLIAMENT किन चीज़ से मिलकर के बना है। तो इसका जवाब जो है वो ये होगा कि आर्टिकल 79 के तहत PARLIAMENT तीन चीज़ों से मिलकर के बना है, एक प्रेसिडेंट और दूसरे लोकसभा और तीसरे राज्यसभा, यानी ये तीन चीज़ों से मिलकर के PARLIAMENT बना है और ये चीज़ें आर्टिकल 79 में दर्शाई गई हैं, लिखी गई हैं। तो इससे आर्टिकल 79 भी आपको समझ में आ गया और ये तीन चीज़ें भी कि PARLIAMENT कहा किया जाता है, तो PARLIAMENT ये तीन चीज़ों से मिलकर के बनी है, प्रेसिडेंट और इसी तरह से लोकसभा और राज्यसभा। तो आपने अभी देखा कि दोस्तों कि हमने इस आर्टिकल 79 को सबसे पहले लिया है। क्यों? क्योंकि 79 से लेकर के आर्टिकल 122 तक ये PARLIAMENT के बारे में आया है। तो जितने भी आर्टिकल होंगे वो 79 से लेकर के आर्टिकल 122 ही तक अभी के डिस्कशन में आएंगे। चलिए दोस्तों आगे हम बढ़ते हैं कि आर्टिकल 79 के तहत प्रेसिडेंट किस हाउस का मेंबर होता है। दोस्तों इस सवाल में ये पूछा जा रहा है कि जाहिर सी बात है आर्टिकल 79 के तहत PARLIAMENT का मतलब ही होता है पार्ल-, ये प्रेसिडेंट, लोकसभा, राज्यसभा। तो अब जाहिर सी बात है सवाल ये उठता है कि आर्टिकल 79 के तहत ये जो प्रेसिडेंट है वो कौन से हाउस का मेंबर होता है, क्या वो लोकसभा का मेंबर होता है या क्या वो राज्यसभा का मेंबर होता है। तो जवाब बिल्कुल बड़ा कॉन्सेप्ट एकदम क्लियर इस पर रखना है कि जो प्रेसिडेंट है वो प्रेसिडेंट किसी भी लोकसभा का या राज्यसभा का यानी किसी भी हाउस का वो मेंबर नहीं होता है, बल्कि वो पूरे PARLIAMENT का एक इंटीग्रल पार्ट ज़रूर होता है। यानी PARLIAMENT से प्रेसिडेंट को हटाए, हटा करके PARLIAMENT का वजूद और उसके बारे में सोचना ये बिल्कुल ही आ, मतलब कि नामुमकिन है। लेकिन ये भी है कि प्रेसिडेंट वो ना लोकसभा का और ना ही राज्यसभा का मेंबर होता है, वो किसी का मेंबर नहीं होता। दोस्तों आगे की तरफ चलते हैं कि सबसे पहले मेरा जो क्वेश्चन है दोस्तों उसको भी आप गौर से देखेंगे तो उस क्वेश्चन के अंदर भी बहुत सारे आंसरों का जवाब होता है। और फिर उसके बाद मैं कोशिश ये करता हूँ कि मैं वो क्वेश्चन आपसे पूछूं जो क्वेश्चन कॉन्सेप्ट है, क्योंकि जो फैक्चुअल जो क्वेश्चन है उनका आंसर मैंने खुद अपने सवाल में दे दिया है, इसीलिए मेरे सवाल को गौर से सुनेंगे, सवाल ही में कई फैक्ट आपको मिल जाएंगे और जो जवाब मेरा होगा उस जवाब में आपको, आ, आपको वहाँ पर कॉन्सेप्ट मिलेगा। तो यहाँ पर देखिए PARLIAMENT का सबसे अहम काम कानून बनाना है। दोस्तों यहाँ पर मैंने आपको जवाब दे दिया। अगर आपसे पूछा जाता है कि सबसे अहम काम PARLIAMENT का क्या है तो आप जवाब देते हैं कानून बनाना। लिहाजा मैंने पहले ही ऑलरेडी मैंने इस आंसर को मैंने अपने क्वेश्चन में लगा दिया। सबसे पहले ये तो क्वेश्चन को देखिए, PARLIAMENT का सबसे अहम काम कानून बनाना है। आप बताइए दूसरा सबसे अहम काम क्या है, और क्या टैक्स PARLIAMENT के अलावा और कोई भी बढ़ा सकता है? देखिए दो तीन चीज़ें मैंने आपको इसमें बना दी, बता दी। सबसे पहले तो क्वेश्चन करते हुए मैंने आपको आंसर दे दिया कि PARLIAMENT का सबसे अहम काम कानून बनाना है, और दूसरा अहम काम क्या है वो तो मैं भी आपको बताऊंगा, लेकिन आगे इसी क्वेश्चन में मैंने आपको एक आंसर दे दिया है कि क्या टैक्स PARLIAMENT के अलावा और कोई भी बढ़ा सकता है। इस क्वेश्चन को पढ़ करके आपको मालूम है, इतना तो पता चल गया दोस्तों कि टैक्स बढ़ाने का काम वो PARLIAMENT कर सकता है। हाँ, यहाँ पर थोड़ा सा कंफ्यूजन है कि क्या PARLIAMENT के अलावा भी कोई ऐसा ऑर्गेनाइजेशन है या कोई ऐसी बॉडी मौजूद है जो कि ये टैक्स बढ़ाने का काम कर सकती है, वो अभी मैं उसको आंसर में क्लियर करूंगा। इसीलिए मैं ये कहूँगा कि मेरे क्वेश्चन को थोड़ा गौर से सुनेंगे, क्योंकि क्वेश्चन के आंसर अंदर ही मैंने बहुत सारे आंसर दे रखे हैं। तो इसका दूसरा काम दोस्तों, जो PARLIAMENT का जो दूसरा काम जो है वो जो सबसे अहम काम है वो ये है कि एग्जीक्यूटिव के ऊपर कंट्रोल बनाए रखना। आप जानते हैं कि एक एग्जीक्यूटिव होता है, एक लेजिस्लेचर होता है और एक जुडिशरी होता है। यानी तीन अंग हैं कि एक अंग जो है भारत का वो कानून बनाता है और दूसरा उस कानून का पालन करवाता है और तीसरा ये अंग है कि जब ये दोनों कुछ गड़बड़ करते हैं तो ब्रेक का काम जो होता है वो जुडिशरी करता है। अगर आप देखें तो डायरेक्टिव प्रिंसिपल में है ना डीपीएसपी जिसको शॉर्ट में कहते हैं, वहाँ पे भी आर्टिकल 50 में कहा गया है डायरेक्टिव प्रिंसिपल में भी कि हमारे देश का जो है जुडिशरी है उसको एग्जीक्यूटिव से अलग किया जाए। इसीलिए दोस्तों हमारा जुडिशरी जो है वो आर्टिकल 50 के तहत एग्जीक्यूटिव से अलग किया गया है ताकि सब अपना अपना काम कर सके। तो उसका जवाब यह है कि दूसरा काम जो PARLIAMENT का है कानून बनाने के अलावा, वो काम यह है कि एग्जीक्यूटिव के ऊपर कंट्रोल बनाए रखने का है। वह एग्जीक्यूटिव क्या है, वो एक स्ट्रिंग है और PARLIAMENT ड्राइवर। जिस तरह से ड्राइवर स्ट्रिंग के ऊपर पूरा काबू बनाए रखता है, इसी तरह से PARLIAMENT हमारा जो है वो मिनिस्ट्री के ऊपर जो एग्जीक्यूटिव का काम करते हैं उनके ऊपर पूरा काबू बनाए रखते हैं। और टैक्स बढ़ाने का काम सिर्फ और सिर्फ हमारा PARLIAMENT कर सकता है। यानी ये बात क्लियर हो गई कि दूसरी कोई भी बॉडी मौजूद नहीं है जो टैक्स बढ़ाने का काम करे। उसके बाद दोस्तों हम आगे की तरफ चलते हैं कि मॉडर्न हिस्ट्री में वो कौन सा एक्ट था जिसने पहली बार राज्य सभा को स्थापित किया और उस एक्ट के मुताबिक उसके मेंबर कितने हैं। दोस्तों जैसे कि आप हम जानते हैं कि हमारा जो ये पूरा जो PARLIAMENT जो है वो PARLIAMENT अंग्रेज़ों का बनाया हुआ। अंग्रेज़ जब यहाँ से जा रहे थे तो ये PARLIAMENT उन्होंने हमको दिया है, हमने PARLIAMENT नहीं बनाया। तो पूरे जो PARLIAMENT का जो निज़ाम है उस पूरे निज़ाम को ब्रिटिश गवर्नमेंट ने कायम किया था। तो सवाल मेरा ये है कि आज जो राज्य सभा की जो हम जो सूरत देख रहे हैं कि हमारे राज्य सभा में मेंबर हैं और हमारे राज्य सभा का नाम भी है और हमारा राज्य सभा एक तरह से काम भी करता है, तो सवाल ये है कि हमारा राज्य सभा जो है, जैसे कि हमारे बहुत सिंपल सी चीज़ है कि हमारे राज्य सभा के मेंबर आज 250 हैं, दो सौ पच-, दो सौ पैंतालीस हैं। इसी तरह से उसके जो है मेंबर जो होते हैं वो 6 साल के लिए चुने जाते हैं और इसी तरह से उनको एमएलए जो होते हैं वो उनको इनडायरेक्ट तरीके से उनका जो है उनको चु-, चुना जाता है, अपॉइंट किया जाता है। तो इसी से रिलेटेड मैंने क्वेश्चन किया है कि इसका जो, जो शुरुआत हुई, राज्य सभा की जो शुरुआत हुई, उसकी हिस्ट्री, उसकी कहानी क्या है। लिहाजा मेरा ये क्वेश्चन है कि वो कौन सा एक्ट था जिसने पहली बार राज्य सभा को स्थापित किया और उस एक्ट के मुताबिक उसके मेंबर कितने थे। आज मेंबर जो है 245 है। क्या पहली बार जो है राज्य सभा बना है तो उस वक्त जो है राज्य सभा में कितने मेंबर थे और कौन से एक्ट के तहत उसको बनाया गया। दोस्तों इस, ये बड़ा एक कॉन्सेप्चुअल सवाल है, इसका जवाब मैं आपको दे रहा हूँ और उसको बहुत गौर से सुनेंगे। दोस्तों वो एक्ट जिस एक्ट ने पहली मर्तबा हिंदुस्तान में राज्य सभा की स्थापना की, वो एक्ट था government of India act. Government of India act के नाम से कई एक्ट मौजूद हैं, उसमें से जो 1919 का, यानी 1919 आप याद रखें, उन्नीस उन्नीस डबल उन्नीस जो 1919 का जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट था, उस एक्ट ने पहली मर्तबा राज्य सभा को स्थापित किया था उसी एक्ट की वजह से। और उस वक्त आपको जान करके ताज्जुब होगा कि उस वक्त राज्य सभा में सिर्फ और सिर्फ जो है वो 60 मेंबर थे।
मुझे <clears throat> मुझे लगता है कि मुझे इसको दोहराने की ज़रूरत नहीं है। वो एक्ट जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट था 1919 का, और उस एक्ट के मुताबिक राज्यसभा को पहली मरतबा स्थापित किया गया और उस वक्त राज्यसभा में साठ मेंबर थे। दोस्तों, इसी से रिलेटेड एक और क्वेश्चन है। क्वेश्चन के अंदर ही मैंने बहुत सारे आंसर दे दिए हैं पहले, इसी वजह से क्वेश्चन को गौर से सुनेंगे। आज राज्यसभा के मेंबर 250 से ज़्यादा नहीं हो सकते। आंसर आपको मिल गया। अगर आपसे क्वेश्चन ये किया जाए कि राज्यसभा के मेंबर कितने ज़्यादा से ज़्यादा हो सकते हैं, तो उसका आंसर तो यही है कि 250 से ज़्यादा नहीं हो सकते। तो मैंने अपने क्वेश्चन के अंदर ही आंसर मैंने आपको दे दिया, इसीलिए उसको सुने, क्वेश्चन को भी सुने। आज राज्यसभा के मेंबर 250 से ज़्यादा नहीं हो सकते और उनके मेंबर को एम एल एस इनडायरेक्ट तौर पर चुनते हैं, लेकिन आज़ादी से पहले ऐसा नहीं था। बताइए वो कौन सा एक्ट था जिसके मुताबिक राज्यसभा के मेंबर की तादाद 260 थी और वो डायरेक्ट चुने जाते थे, वो भी 9 साल के लिए। देखिए दोस्तों, इस क्वेश्चन को आप फिर से समझें। आप आप जानते हैं, बहुत अच्छे से जानते हैं कि आज हमारे राज्यसभा में 245 मेंबर हैं, लेकिन मैक्सिमम 250 हो सकते हैं और वो छः साल के लिए चुने जाते हैं और वो इनडायरेक्ट तरीके से उनको चुना जाता है, क्योंकि आपने कभी भी राज्यसभा के मेंबर के लिए कभी भी आपने वोट नहीं दिया होगा। उनको क्या है, जितने भी स्टेट के जो एम एल हैं वो मिल करके चुनते हैं हमारी तरफ से, तो वो इनडायरेक्ट तरीके से चुने जाते हैं और वो भी छः साल के लिए, और उनकी तादाद 250 से ज़्यादा नहीं हो सकती है। आज अगरचे 245 है। तो ये मेरा सवाल है कि वो कौन सा एक्ट था जिस एक्ट के मुताबिक राज्यसभा के मेंबर 250 नहीं बल्कि 260 हो सकते थे और उनको 6 साल के लिए नहीं बल्कि उनको 9 साल के लिए चुना जाता था और उनको इनडायरेक्ट नहीं बल्कि डायरेक्ट उनको चुना जाता था। ये कुछ मुझे लगता है कि मेरा क्वेश्चन बिल्कुल क्लियर हो गया और आपको समझ में आ गया होगा। तो इसका आंसर ले लीजिए, बहुत सिंपल सा वो आंसर है, वो एक लाइन में कि वो भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट था, लेकिन वो 1919 का नहीं बल्कि 1935 का था। यानी ये बात क्लियर हो गई कि 1935 के गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट के मुताबिक जो राज्यसभा जो बनाई गई थी उस राज्यसभा के मेंबर 260 थे। आज 245 हैं, ज़्यादा से ज़्यादा 250 हो सकते हैं और छः साल के लिए चुने जाते थे, लेकिन वो उस वक्त नौ साल के लिए चुने जाते थे। और इसी तरह से उनकी तादाद जो है 260 थी और आज जो तादाद 245 है, ज़्यादा से ज़्यादा 250 हो सकती है। और वो इनडायरेक्ट नहीं बल्कि डायरेक्टली उनको चुना गया था। और आज के जो राज्यसभा के जो मेंबर होते हैं वो लोकसभा के की तरह नहीं चुने जाते हैं, जहाँ पर आवाम उनको डायरेक्ट चुनती है, बल्कि उनको स्टेट के एम एल एस चुनते हैं, यानी इनडायरेक्ट तरीके से उनका चुनाव होता है। दोस्तों, मैं आगे की तरफ बढ़ता हूँ। मेरा क्वेश्चन है कि आप जानते हैं कि 23 अगस्त को काउंसिल ऑफ स्टेट का नाम बदलकर राज्यसभा रख दिया गया। बताइए वो सज्जन कौन थे जिन्होंने ये नाम दिया था? दोस्तों, अभी मैंने पीछे ही मैंने बताया था आपको कि doctor Radha Krishnan sorry doctor Sarvepalli Radhakrishnan ji वो थे, आ, वो सज्जन थे जिन्होंने तेईस अगस्त को काउंसिल ऑफ स्टेट का नाम बदलकर राज्यसभा का नाम दिया था। ये बीच में एक फैक्चुअल एक क्वेश्चन मैंने डाल दिया ताकि आपको थोड़ा सा फैक्ट भी मैं देता चलूँ। आगे की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। दोस्तों ये भी थोड़ा सा फैक्ट ही, फैक्चुअली है कि डॉक्टर राधाकृष्णन के बारे में कहा जाता है कि वो सबसे लंबे समय तक राज्यसभा के चेयरमैन रहे। बताए, बताइए कितने साल वो इस पद पर रहे? दोस्तों तकरीबन डॉक्टर राधाकृष्णन जो है इस पद पर रहे हैं वो 10 साल रहे हैं। दोस्तों आप गौर कर रहे होंगे कि मेरे जितने भी क्वेश्चन और आंसर जो अभी आपके सामने मैं पेश कर रहा हूँ वो सब राज्यसभा से है, क्योंकि आज मैं राज्यसभा ही के ऊपर बात करूँगा और कल मैं लोकसभा को लूँगा, इसीलिए लोकसभा का कोई भी क्वेश्चन जो है इस डिस्कशन में, आज के डिस्कशन में मैं नहीं लेने जा रहा हूँ। और जितनी भी बात होगी वो आर्टिकल 79 से लेकर के 122 तक होगी, क्योंकि PARLIAMENT इन्हीं आर्टिकल में सिमटा हुआ है और हम, और हम PARLIAMENT ही के बारे में बात कर रहे हैं, क्योंकि राज्य सभा PARLIAMENT ही का एक हिस्सा है। आगे की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों कि राज्य सभा के मेंबर 250 हो सकते हैं, लेकिन अभी सिर्फ 245 ही हैं। इसी तरह लोकसभा के मेंबर ज़्यादा से ज़्यादा पाँच सौ बावन हो सकते हैं, लेकिन अभी सिर्फ 545 ही हैं। 5 मेंबर राज्य सभा के और 7 मेंबर लोकसभा के। अभी कम क्यों है? यानी क्यों अभी जब 545 हो सकते हैं दोस्तों तो पाँच सौ बावन हो सकते हैं लोकसभा के मेंबर, तो आज 545 ही क्यों हैं? इसी तरह से 250 मेंबर हो सकते हैं राज्य सभा के, तो 245 ही क्यों हैं? यानी ये मेंबर जो हो सकते हैं दो सौ बावन और, और इसी तरह से 250, तो 5 मेंबर उधर से और इसी तरह से 5 मेंबर इधर से जो गायब हो गए हैं 7 मेंबर लोकसभा से, वो ऐसा क्यों है? ये बड़ा एक कॉन्सेप्चुअल सवाल है। तो दोस्तों ये बहुत आसान सा है इसका जवाब कि आप जानते हैं कि कश्मीर का इलाका जो है वो पाकिस्तान और चीन के पास है। चीन को पाकिस्तान ने कश्मीर का एक बड़ा हिस्सा दे दिया है और उसका नाम अक्साई चीन है। और इसी तरह से हिंदुस्तान का एक बड़ा सा बड़ा हिस्सा जो है कश्मीर का है, उसके ऊपर जो है चाइना ने, ये पाकिस्तान ने कब्ज़ा कर रखा है, जिसको हम आप पोक के नाम से जानते हैं, यानी पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर। तो चूँकि ये कश्मीर का हिस्सा जो हमारा हिस्सा है, हिंदुस्तान का हिस्सा, वो हमारे पास नहीं है, लेकिन हमारे दिलो दिमाग में तो वो ज़रूर है कि ये हमारे हिंदुस्तान का हिस्सा है। लिहाजा ये जो सीटें जो बच रही हैं ये उन्हीं इलाकों को रिप्रेजेंट करते थे। हो सकता है कि फ्यूचर में ये इलाके हमारे पास आ जाएं तो फिर उनको रिप्रेजेंट करने के लिए जो सीटें थी, तो जो अभी हमने जो बचा करके रखे हैं 5 राज्य सभा में और 7 लोकसभा में, वो सीटें हम उन्हीं इलाकों को दे दें और फिर इस तरह से हमारा पूरा का पूरा पाँच सौ बावन और इसी तरह से 250 सीट का हमारा लोकसभा और राज्य सभा हो जाएगा। तो मुझे लगता है कि ये एक बड़ा ही कॉन्सेप्ट वाला सवाल था और आपको सुन करके मज़ा भी आया होगा और बहुत अच्छा भी लगा होगा। आगे की तरफ चलते हैं दोस्तों कि प्रेसिडेंट के इम्पीचमेंट के लिए ज़रूरी है कि राज्य सभा में एक रेजोल्यूशन पास किया जाए। आप बताइए इस रेजोल्यूशन को कितनी मेजॉरिटी की ज़रूरत है? दोस्तों आप जानते हैं कि प्रेसिडेंट को जब हटाने की बात की जाती है तो उसको हम इंग्लिश में इम्पीचमेंट कहते हैं। तो जाहिर सी बात है प्रेसिडेंट का एक बहुत बड़ा पद होता है। अब उनको जो हटाना है तो उस हटाने की प्रक्रिया क्या है, क्या प्रोसीजर है, किस तरह से प्रेसिडेंट को हम हटा सकते हैं और क्या राज्यसभा में उसके लिए क्या करना होगा, किस तरह का रेजोल्यूशन देना होगा और अगर उस रेजोल्यूशन और करारदाद को अगर हमको पास कराना है तो कितने मेजॉरिटी की ज़रूरत है। क्योंकि मैं यहाँ पर लोकसभा की बात नहीं करूँगा, क्योंकि आज मैं सिर्फ और सिर्फ राज्यसभा स्पेशल ही बात कर रहा हूँ। तो दोस्तों <clears throat> जवाब इसका ये है कि प्रेसिडेंट को अगर इम्पीच करना है, प्रेसिडेंट के इम्पीचमेंट के लिए राज्यसभा में एक रेजोल्यूशन पास किया जाएगा, लोकसभा में भी किया जाएगा और राज्यसभा में भी उसको पास किया जाएगा और उसको पास करने के लिए जो है दो तिहाई मेजॉरिटी की ज़रूरत है, यानी दो तिहाई मेजॉरिटी से रेजोल्यूशन को पास किया जाएगा तभी प्रेसिडेंट का इम्पीचमेंट हो सकता है। लेकिन अगर प्रेसिडेंट के इम्पीचमेंट के लिए दो तिहाई की मेजॉरिटी नहीं है, दो तिहाई से कम की मेजॉरिटी मिली तो हम प्रेसिडेंट को इम्पीच नहीं कर सकते। उसके बाद दोस्तों हम आगे की तरफ बढ़ रहे हैं और हम बढ़ रहे हैं आर्टिकल तीन सौ बावन और तीन सौ छप्पन के मुताबिक। दोस्तों आपका सवाल ये हो सकता है कि हम आर्टिकल तीन सौ बावन और तीन सौ छप्पन को क्यों ले रहे हैं, क्योंकि आज तो हम सिर्फ और सिर्फ आर्टिकल 79 और से लेकर के 122 तक हम बात करने जा रहे हैं, क्योंकि हम PARLIAMENT से रिलेटेड बात कर रहे हैं और PARLIAMENT से रिलेटेड जो आर्टिकल है वो 79 से लेकर के 122 है। तो दोस्तों आपका ये क्वेश्चन बिल्कुल सही है, लेकिन दोस्तों मैं जो है तीन सौ बावन और तीन सौ छप्पन को जो मैं आपके सामने कर रहा हूँ वो है इमरजेंसी से रिलेटेड, और चूँकि इमरजेंसी को जो है वो प्रेसिडेंट नाफिज करता है, प्रेसिडेंट लगाता है, और इमरजेंसी के लिए ज़रूरी है कि उसको लोकसभा और राज्यसभा में उसको पास भी किया जाए। तो इसीलिए मेरा क्वेश्चन चूँकि राज्यसभा से रिलेटेड है, इसलिए यहाँ पर आर्टिकल तीन सौ बावन और तीन सौ छप्पन को भी मैं यहाँ पर ला रहा हूँ। क्योंकि आर्टिकल तीन सौ बावन और तीन सौ छप्पन की यहाँ पर कोई ज़रूरत नहीं थी, लेकिन राज्यसभा से रिलेटेड ये क्वेश्चन बन रहा है, इसीलिए इमरजेंसी से रिलेटेड जो क्वेश्चन है उस क्वेश्चन को भी मैं यहाँ पर लाऊंगा। दो, तो क्वेश्चन ये है कि आर्टिकल तीन सौ बावन और तीन सौ छप्पन के मुताबिक प्रेसिडेंट इमरजेंसी लगा सकता है, पर आप बताइए क्या इमरजेंसी लगाने के लिए प्रेसिडेंट को राज्यसभा की मंजूरी लेनी ज़रूरी है? अगर है तो कितने दिन पहले तक? फिर से आप इस क्वेश्चन को समझिए कि आर्टिकल तीन सौ बावन और तीन सौ छप्पन के मुताबिक प्रेसिडेंट इमरजेंसी लगा सकता है। आपको पता चल गया, इस क्वेश्चन ही में जवाब मिल गया। यानी आप एक क्वेश्चन ये कर लीजिए कि वो कौन सा आर्टिकल है जिस आर्टिकल के मुताबिक प्रेसिडेंट इमरजेंसी लगा सकता है, तो उसका जवाब ये है कि आर्टिकल तीन सौ बावन और तीन सौ छप्पन के मुताबिक प्रेसिडेंट इमरजेंसी लगा सकता है। लेकिन मेरा ये क्वेश्चन है कि इमरजेंसी लगाने के लिए प्रेसिडेंट को राज्यसभा की मंजूरी भी लेनी ज़रूरी है, और अगर है तो कितने दिन पहले राज्यसभा से उसको मंजूरी लेनी ज़रूरी है? तो जवाब बिल्कुल सिंपल से जी हाँ ज़रूरी है। आ, प्रेसिडेंट इमरजेंसी अगर लगा रहा है तो देखिए दोस्तों, इमरजेंसी की बात अगर हो गई है तो, तो मैं दूसरे वीडियो में बात करूंगा, लेकिन इमरजेंसी के बारे में थोड़ा सा बता चलूँ कि तीन तरह की इमरजेंसी होती है, उसमें से एक इमरजेंसी जो फाइनेंशियल इमरजेंसी होती है, तो यहाँ पर हम जो है फाइनेंशियल इमरजेंसी की बात कर रहे हैं। लेकिन अगर कभी देश में अगर कुछ ऐसा मौका आ गया, कुछ आपातकाल आ गया, तो उस वक्त प्रेसिडेंट जो है वो बिल्कुल उसको पूरा हक है कि वो बगैर किसी के मशवरे से भी इमरजेंसी लगा सकता है। लेकिन मैं यहाँ पर फाइनेंशियल इमरजेंसी की बात कर रहा हूँ। तो फाइनेंशियल इमरजेंसी को अगर जो है लगाना है तो फाइनेंशियल इमरजेंसी को लगाने के ज़रूरी है कि सबसे पहले राज्यसभा में एक रेजोल्यूशन को पास करेगा और फिर उसके बाद एक महीने के अंदर उसको आ, उसकी रजामंदी लेनी ज़रूरी है और अगर उसकी रजामंदी अगर नहीं मिलती है तो प्रेसिडेंट जो है इमरजेंसी नहीं लगा सकता। दोस्तों आगे चलते हैं कि जैसा कि आप जानते हैं कि राज्यसभा को डिसोल्व नहीं किया जा सकता है, राज्यसभा लोकसभा को डिसोल्व किया जा सकता है लेकिन राज्यसभा को डिसोल्व नहीं किया जा सकता, इसलिए उनके मेंबर को रिटायर किया जाता है ताकि नए लोग आ सके। बताइए कितने परसेंट मेंबर कितने साल में इस तरह से रिटायर हो जाते हैं? तो दोस्तों इसका जवाब बड़ा सिंपल सा है कि एक तिहाई मेंबर हर दो साल में रिटायर हो जाते हैं और ये आर्टिकल तिरासी के मुताबिक ऐसा होता है। जाहिर सी बात है दोस्तों कि लोकसभा तो डिसॉल्व हो जाता है, राज्यसभा डिसॉल्व अगर नहीं किया जाएगा तो जो मेंबर जो बने हैं अभी जैसे कि 245 है तो हमेशा 245 ही रह जाएंगे। तो लेकिन ज़रूरी यह है कि ये जो 245 है डिसॉल्व नहीं होगा तो 245 ही रह जाएंगे, तो फिर नए लोग कैसे आएंगे? तो इसीलिए एक ऐसा सिस्टम बनाया गया है कि डिसॉल्व तो नहीं किया जाएगा लेकिन हर दो साल में जो है एक तिहाई मेंबर को हर दो साल में क्या है ऐसा सिस्टम बनाया जाएगा कि हर दो साल में एक तिहाई मेंबर क्या खुद ब खुद रिटायर हो जाए। जैसा कि आप जानते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा मुद्दत छः साल तक जो है राज्यसभा के मेंबर आप रह सकते हैं। तो ऐसा सिस्टम बनाया गया है कि आ, एक तिहाई हिस्सा जो है हर दो साल में क्या है वो, वो मेंबर का छः साल पूरा हो जाता है और फिर इस तरह से जो मेंबर हटते हैं तो उनकी जगह पर नए मेंबरों को वहाँ पर लाया जाता है। आगे है कि प्रेसिडेंट की गैर मौजूदगी में वाइस प्रेसिडेंट उनका काम करते हैं। ऐसे वक्त में एक डिप्टी चेयरमैन की बहाली होती है। जाहिर सी बात है वाइस प्रेसिडेंट जो हैं अब वो जो है जो पहले चेयरमैन थे राज्यसभा के, अब वो जो है प्रेसिडेंट की जगह काम कर रहे हैं। तो वाइस प्रेसिडेंट जो चेयरमैन का काम कर रहे थे वो चेयरमैन की कुर्सी तो खाली हो गई, तो वहाँ पे किसी को तो लाना ज़रूरी है ना। तो जो शख्स को ऐसी जगह पर लाते हैं वाइस प्रेसिडेंट की जगह पर, उसको हम चेयरमैन तो नहीं कहेंगे, उसको हम डिप्टी चेयरमैन कहते हैं। तो मेरा सवाल उसी से रिलेटेड है कि प्रेसिडेंट की गैर मौजूदगी में वाइस प्रेसिडेंट उनका काम करते हैं। ऐसे वक्त में एक डिप्टी चेयरमैन की बहाली होती है जो चेयरमैन का काम करता है। आर्टिकल नब्बे एक के मुताबिक बताइए डिप्टी चेयरमैन को अपने पद पर बने रहने के लिए क्या करना होगा? तो दोस्तों आर्टिकल जो नब्बे ए है उसके मुताबिक राज्यसभा के मेंबरशिप से उन्हें इस्तीफ़ा देना होगा। इससे यह भी आपको पता चलेगा कि जो डिप्टी चेयरमैन है वो राज्यसभा से चुने जाएंगे और सबसे पहले उनको डिप्टी चेयरमैन बनने के लिए अरे हाँ तो दोस्तों मैं ये कह रहा था कि आर्टिकल नब्बे ए के मुताबिक राज्यसभा के मेंबरशिप से सबसे पहले डिप्टी चेयरमैन बनने के लिए उनको इस्तीफ़ा देना होगा और ये इस्तीफ़ा वो जो है वो चेयरमैन के हाथ में सौंपेंगे, यानी वाइस प्रेसिडेंट जो अब प्रेसिडेंट का काम कर रहे हैं उनको ये इस्तीफ़ा वो सौंपेंगे। आगे चलते हैं दोस्तों कि चेयरमैन या डिप्टी चेयरमैन को हटाने के मसले पर जब गौर किया जा रहा हो, जब कंसीडर किया जा रहा हो कि जो चेयरमैन है या फिर डिप्टी चेयरमैन है उनको अब हटाना है, तो वो आर्टिकल 19 के मुताबिक राज्यसभा के हेड बने रह सकते हैं, वो सदारत नहीं कर सकते, यानी राज्यसभा के वो अब हेड नहीं रहे। लेकिन ये बताइए कि ऐसे वक्त में वो राज्यसभा में क्या-क्या काम कर सकते हैं। फिर से मेरे इस क्वेश्चन को आप समझ लीजिए कि आर्टिकल इक्यानवे दो में ये लिखा हुआ है कि चेयरमैन या डिप्टी चेयरमैन को जब हटाने के मसले पर जब हाउस जब गौर कर रही हो कि इनको अब हटाना है, लेकिन अभी फैसला नहीं आया है कि इनको हटाने का फैसला नहीं आया, बल्कि उनके ऊपर गौर चल रहा है, कंसिडर कर रही है दोनों हाउस। तो ऐसे सिलसिले में चूँकि जब हाउस गौर कर रही है तो ऐसे सिलसिले में ये अब उसको हेड नहीं कर सकते हैं, राज्यसभा को अब ये लीड नहीं कर सकते हैं। लेकिन सवाल ये है कि ऐसे वक्त में वो क्या कर सकते हैं? तो जवाब उसका ये है दोस्तों कि वो राज्यसभा का जो प्रोसीडिंग प्रोसीडिंग होता है, जो उसकी बैठक हो रही है, जो मीटिंग है, उसमें वो हिस्सा ले सकते हैं और अपनी बात रख सकते हैं। लेकिन इनका ये हक नहीं होगा, ये राइट नहीं होगा कि वो पहले की तरह राज्यसभा को क्या है, लीड कर सकें और उसके हेड बन सकें और उसकी सदारत कर सकें। दोस्तों आगे की तरफ चलते हैं कि चेयरमैन, जो राज्यसभा का जो चेयरमैन होता है और लोकसभा के जो स्पीकर होते हैं, उन दोनों की सैलरी जो है वो बराबर बराबर, यानी एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये तकरीबन है। आप ये बताइए कि वो कौन सी हालत, वो कौन सा सिचुएशन आ जाता है जब राज्यसभा के चेयरमैन की सैलरी स्पीकर की सैलरी से ज़्यादा हो जाती है। दोस्तों ये सवाल बहुत ही सिंपल सा है, लेकिन इसको थोड़ा सा मैंने बड़ा इंटरेस्टिंग बना दिया है। आप ज़रा सा गौर करेंगे तो आपको, आप बिल्कुल सवाल की गहराई में पहुंच जाएंगे और जवाब बिल्कुल आसानी से आपको मिल जाएगा। और मुझे तो लगता है कि आपको जवाब मिल ही गया होगा, लेकिन फिर भी मैं अपने दिल के तसल्ली के लिए बता दूं कि ये उस वक्त होता है जब वाइस प्रेसिडेंट देश का प्रेसिडेंट बन जाता है। चूँकि जब वाइस प्रेसिडेंट है तो वो राज्यसभा का वो जो है चेयरपर्सन भी है, तो लिहाजा जो चेयरपर्सन की कुर्सी की जो अहमियत है वही जो है लोकसभा के स्पीकर की है। तो लोकसभा और राज्यसभा, लोकसभा का स्पीकर और राज्यसभा का जो चेयरपर्सन है, दोनों का, का जो रुतबा एक ही है और दोनों को एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये मिले। लेकिन जो लोकसभा का जो है वो स्पीकर जो है वो कभी भी आ, वो ये नहीं बन सकता, वो प्रेसिडेंट नहीं बन सकता। लेकिन जो राज्यसभा का जो आ, जो आ, ये चेयरपर्सन है वो तो वाइस प्रेसिडेंट है और प्रेसिडेंट की गैर मौजूदगी में वो प्रेसिडेंट बन सकता है। जब वो प्रेसिडेंट बन जाएगा तो ऑटोमेटिकली उसको प्रेसिडेंट का एमुलेशन मिलेगा और वो सैलरी जो है प्रेसिडेंट वाली वो पाएगा। तो ऐसी हालत में जो है राज्यसभा का जो चेयरपर्सन है वो उसकी सैलरी लोकसभा के अध्यक्ष से ज़्यादा हो जाती है। दोस्तों आगे है कि लोकसभा में डायरेक्ट इलेक्शन के ज़रिए मेंबर चुने जाते हैं, वही राज्यसभा में इनडायरेक्ट तरीके से उनका चुनाव होता है। आर्टिकल अस्सी ए में इसकी वजह बताई गई है, अगर आप जानते हैं तो वजह बताइए। दोस्तों अभी आप गौर कर रहे हो कि जितने भी आर्टिकल आ रहे हैं सब 79 के बाद ही आ रहे हैं। वो वहाँ पर थोड़ा सा वो तीन सौ छप्पन वाला वो जो है आ गया था, उससे रिलेटेड इमरजेंसी रिलेटेड। लेकिन यहाँ पे भी देखिए कि आर्टिकल 80 है यानी 79 के बाद का है। कि आर्टिकल 80 में बताया गया है कि लोकसभा में डायरेक्ट इलेक्शन के ज़रिए से चुनते हैं हम, यानी लोकसभा के मेंबर को हम खुद चुन करके लाते हैं और राज्यसभा के मेंबर का इनडायरेक्ट वे में उनका चुनाव होता है। तो आर्टिकल 80 में उसका रीज़न बताया गया है, वो क्या रीज़न है अगर आपको मालूम है तो बताइए। तो जवाब इसका दोस्तों है कि उसका सिर्फ एक रीज़न ये बताया गया है कि इस तरीके से क्या होता है कि माइनॉरिटीज़ को हम जो है ये PARLIAMENT में रिप्रेजेंट करने का एक बड़ा अच्छा मौका मिलता है। जाहिर सी बात है, देखिए दोस्तों कि राज्य सभा में 12 लोगों को जो है नॉमिनेट जो है हमारे प्रेसिडेंट करते हैं। वो 12 लोग खेल के मैदान से, इसी तरह से शिक्षा के मैदान से, इसी तरह से फिल्म के मैदान से, इसी तरह से कला के मैदान से, अलग-अलग मैदान से आते हैं। ये मैदान जो है क्या है, ये सब माइनॉरिटीज़ हैं। इन माइनॉरिटीज़ को यहाँ पर रिप्रेजेंट किया जाता है ताकि देश के हर मैदान से लोगों का पूरा पूरा रिप्रेजेंटेशन हो सके। और इसी तरह से जो है फिर जितने देश के जो एम एल एज हैं वो एम एल एज मिल करके क्या करते हैं, वो एम एल एज मिल करके वो <clears throat> आ, हमारे जो है एम पी को यहाँ पर भेजते हैं और इस तरह से हमारे देश का, हमारे स्टेट का भी रिप्रेजेंटेशन यहाँ पर हो जाता है। यानी देश का रिप्रेजेंटेशन वो लोकसभा में होता है और प्रदेश का जो रिप्रेजेंटेशन है वो हमारे राज्य सभा में हो जाता है। और इस तरह से जो है माइनॉरिटीज़ जो हैं, जो माइनॉरिटीज़ का रिप्रेजेंटेशन वो 12 लोगों को जो अपॉइंट करता है प्रेसिडेंट, इस तरीके से वो जो है माइनॉरिटीज़ का वहाँ पर, माइनॉरिटीज़ का मतलब यहाँ हिंदू मुसलमान नहीं है, बल्कि वो जो है हर मैदान के लोगों को वहाँ पर बुलाया जाता है। और इस तरह से क्या होता है कि जो माइनॉरिटीज़ हैं और उनका रिप्रेजेंट हो जाता है। और यही वजह आर्टिकल 80 ए में बताया गया। आगे चलते हैं दोस्तों, जब बिल किसी भी हाउस में अमेंड किया जाए, अमेंड का मतलब जो संशोधन किया जाए, कोई बिल है उसको आप बदला जाए, कोई कानून जो है वो पुराना हो गया है या फिर उससे बहुत सारी बाधाएं पैदा हो रही हैं, तो हमारे आर्ट जो कॉन्स्टिट्यूशन में ये प्रावधान मौजूद है आर्टिकल 368 के मुताबिक कि उसको जो है बदला जा सकता है। हमारा जो है, हमारा जो PARLIAMENT जो है वो आर्टिकल 368 के मुताबिक उसको बदल सकता है। तो यहाँ पर यह कहा जा रहा है कि जब बिल किसी भी हाउस में अमेंड किया जाए तो दूसरे हाउस का उस पर राज़ी होना, अग्री होना ज़रूरी है, तभी वो कानून बनेगा। लेकिन अगर कोई एक हाउस किसी बिल पर राज़ी नहीं है तो ऐसे वक्त में प्रेसिडेंट क्या करता है? तो जवाब यह है दोस्तों कि ऐसे वक्त में प्रेसिडेंट एक ज्वाइंट सिटिंग बुलाता है, मीटिंग बुलाता है और दोनों हाउस को परसुएट करता है, मनाता है, और दोनों हाउस की जो परेशानियां हैं उस बिल को लेकर के जो उनके डिफरेंसेस हैं, उन डिफरेंस को ख़त्म करने की कोशिश करता है, जो सवालात हैं उनके जवाबात देता है और इस तरह से वो क्लियर करके दोनों हाउस को मिला करके और फिर इस तरह से वो उस जो है अमेंडमेंट बिल को वो पास करके फिर उसको आर्टिकल की शक्ल दे देता है। दोस्तों आगे इसी तरह से एक और क्वेश्चन है कि राज्य सभा किसी भी बिल को 6 महीने से ज़्यादा डिले नहीं कर सकता और इस हालत में भी प्रेसिडेंट एक ज्वाइंट सिटिंग बुलाता है और बिलाखिर फैसला लोकसभा ही के हक में कर दिया जाता है। वजह बताइए ऐसा क्यों होता है? दोस्तों कोई भी, जैसे मिसाल के तौर पर कोई भी बिल है, उस बिल को लोकसभा में पेश किया गया, लोकसभा के बाद अब ज़रूरी है कि राज्य सभा में भी उस बिल को क्या किया जाए, पास कर दिया जाए। लेकिन राज्य सभा ने क्या किया, उस बिल को पास नहीं किया। तो अब यह है कि राज्य सभा डिले 6 महीने तक कर सकता है, लेकिन ऐसी सूरत में क्या होता है, ऐसी सूरत में यह होता है कि प्रेसिडेंट फिर बुलाता है दोनों सिटिंग को और उनको समझाता है, लेकिन उसके बावजूद भी क्या है, वो राज्य सभा इस बात पर नहीं मानता है। नहीं मानता है तो ऐसा नहीं है कि वो बिल ख़त्म हो जाता है, नहीं, वो बिल पास हो जाता है और पास होने के बाद कानून बन जाता है। ऐसा क्यों होता है? राज्य सभा ने उस बिल को पास नहीं किया, क्यों हो जाता है? इस वजह से दोस्तों हो जाता है क्योंकि राज्यसभा के जो मेंबर हैं वो 245 हैं और लोकसभा के जो मेंबर हैं वो 545 हैं। तो 245 के मुकाबले में 545 जो मेंबर हैं वो मेजॉरिटी में है और इसी तरह, इसी वजह से मेजॉरिटी के लिहाज से ज़्यादा तादाद बढ़ जाने की वजह से वो बिल को पास कर दिया जाता है। दोस्तों आगे हम चलते हैं कि ये लोकसभा कहते हैं कि लोकसभा और राज्यसभा का पावर और फंक्शन बराबर बराबर है, लेकिन वो कौन सा एक प्रोविज़न है जिससे लोकसभा राज्यसभा से मजबूत हो जाता है? दोस्तों वो ये है कि मनी बिल सिर्फ और सिर्फ लोकसभा में पास हो सकता है, राज्यसभा की आ, पास कराने के लिए है ना, राज्यसभा की उसको पास कराने के लिए किसी तरह की ज़रूरत नहीं है। वो लोकसभा के रिकमेंडेशन पर स्पीकर उस पर साइन करता है और उसके बाद जो वो जो है मनी बिल पास हो जाता है। राज्यसभा इतना कर सकता है कि सिर्फ जो है चौदह दिन तक वो उसको अपने पास रख सकता है कंसिडर करने के लिए, देखने के लिए, कुछ मशवरे देने के लिए, लेकिन उससे ज़्यादा वो नहीं कर सकता है। मनी बिल जो होता है वो मनी बिल जो है वो लोकसभा ही में सिर्फ ओरिजिनेट कर सकता है, राज्यसभा में ओरिजिनेट नहीं कर सकता है। यही एक ऐसा प्रोविज़न है जो प्रोविज़न राज्यसभा को नहीं मिला और इसी वजह से राज्यसभा लोकसभा से थोड़ा सा कमज़ोर हो जाता है और लोकसभा मजबूत हो जाता है। दोस्तों अब बात जब छिड़ ही गई है मनी बिल की, तो मैं ये बताता चलूँ कि मनी बिल ऐसे बिल को कहते हैं जिस बिल में टैक्स को बढ़ाने या घटाने की बात की जाए। मनी बिल का मतलब ये नहीं है कि जिस बिल में पैसे की बात की जाए, जिस बिल में मनी की बात की जाए, देश के कॉफर की बात की जाए, नहीं, वो इस तरह की जिस बिल में बात की जाती है वो बिल को हम फाइनेंशियल बिल कहते हैं। यानी किसी देश को क्या पैसा देना है, किसी प्रोजेक्ट के लिए कितना पैसा लगाया जाएगा, क्या बजट बनाया जाएगा, तो उसको हम फाइनेंशियल बिल कहते हैं, उसको हम मनी बिल नहीं कहते। मनी बिल का मतलब होता है कि ऐसा बिल जिसमें ख़ास तौर पर टैक्स को बढ़ाने की बात की जाए या घटाने की बात की जाए या नए टैक्स को लाने की बात की जाए, जैसे कि अभी जीएसटी हुआ तो वो एक मनी बिल था। और लेकिन वो बिल जिसमें पैसे की बात की जाती है, बजट की बात की जाती है, सैंक्शन की बात की जाती है, उसको हम फाइनेंशियल बिल कहते हैं। लिहाजा जो मनी बिल है वो फाइनेंशियल बिल हो सकता है, लेकिन सारे फाइनेंशियल बिल मनी बिल नहीं हो सकते। सारे मनी बिल फाइनेंशियल बिल हो सकते हैं, लेकिन सारे फाइनेंशियल बिल मनी बिल नहीं हो सकते। दोस्तों अब जब बिल पर बात आ ही गई है तो अब मैं आपको बता दूं कि बिल और ऐसे आर्टिकल में क्या फ़र्क है। जब कोई कानून बनाने की जब बात चल रही होती है, लेकिन वो कानून अभी बना नहीं है, तो कानून बनने से पहले यानी प्रेसिडेंट के सिग्नेचर से पहले जो कानून जो होता है उसको हम जो बोलते हैं बिल बोलते हैं। लेकिन जब दोनों हाउस राजी हो जाते हैं और प्रेसिडेंट उसके ऊपर साइन कर देता है तो वो बिल से हट करके वो आर्टिकल बन जाता है। यानी पहले हिंदी में उसको विधेयिका कहते हैं और बाद में वो जो अनुच्छेद बन जाता है। दोस्तों अब आखिर में एक क्वेश्चन है और उसके बाद में काफ़ी लंबा वीडियो हो गया, सैंतीस मिनट हो चुका है और मुझे भूख भी लग रही है, तो इसलिए अब इसके बाद थोड़ा सा खा पी करके थोड़ा सा और आराम करूँगा, फिर पढ़ूँगा। तो इसीलिए मैं चाह रहा हूँ कि ये क्वेश्चन को करने के बाद फिर मैं जो है वीडियो को ख़त्म ही कर दूँ। तो ये लीजिए कि अगला सवाल है कि अमेंडिंग बिल किसी भी हाउस में पैदा हो सकता है, जिसके बारे में आर्टिकल तीन सौ अड़सठ में वजाहत मौजूद है। आर्टिकल तीन सौ अड़सठ कहता है कि अमेंडिंग बिल वो किसी भी हाउस में और ओरिजिनेट कर सकता है। लेकिन अगर किसी अमेंडिंग बिल पर डेडलॉक पैदा हो जाए तो आर्टिकल तीन सौ अड़सठ में कोई हिदायत मौजूद है? अगर है तो फिर वो क्या है, ज़रा बताइए। दोस्तों, मैं यहाँ पर थोड़ा सा कंफ्यूज आप नहीं होंगे, मैं यहाँ पर मनी बिल के बारे में बात नहीं कर रहा हूँ। अमेंडिंग बिल यानी कोई कानून है, कोई आर्टिकल, कोई कानून है, उसको अमेंड करना है, उसको बदलना है, तो उसके लिए क्या है, उसके लिए है कि अमेंडिंग बिल वो कहीं भी पैदा हो सकता है, लोकसभा में भी राज्यसभा में। लेकिन एक अमेंडिंग बिल राज्यसभा में पैदा हुआ, लेकिन उस बिल के ऊपर जो है लोकसभा और राज्यसभा मुत्तफिक हो ही नहीं रहे हैं। लोकसभा का अपना अलग आइडिया है, राज्यसभा का अपना अलग आइडिया है, उन वो कुछ और चाहते हैं, ये कुछ और चाहते हैं, जिसकी वजह से क्या हो गया है, वो डेडलॉक एकदम बिल्कुल एक जगह पर आकर के वो बिल रुक गया, ना आगे बढ़ रहा है ना पीछे हो रहा है। तो क्या आर्टिकल तीन सौ अड़सठ में कुछ लिखा हुआ है कि ऐसे वक्त में प्रेसिडेंट क्या करे, क्या उसको कोई गाइडलाइन दिया गया है? ये मेरा क्वेश्चन है। तो दोस्तों, इसका जवाब ये है कि आर्टिकल तीन सौ अड़सठ में सिर्फ ये लिखा गया है कि किसी भी कानून को जो है PARLIAMENT अमेंड कर सकता है, लेकिन PARLIAMENT के जो दो हाउस हैं वो किसी कानून को अमेंडमेंट करने के सिलसिले में किसी राय पर पहुंच नहीं पा रहे हैं, बल्कि लड़ रहे हैं, एक डेडलॉक जैसा मा, मामला पैदा हो गया, बिल्कुल एक स्टैंड स्टिल हो गए हैं, ना आगे बढ़ रहे हैं ना पीछे हट रहे हैं, है ना। तो ऐसी सूरत हाल में प्रेसिडेंट अपनी अकल के मुताबिक कुछ भी कर सकता है, वहाँ पर प्रेसिडेंट को कोई गाइडलाइन नहीं दिया गया। हाँ, प्रेसिडेंट ऐसे सिलसिले में ये कर सकता है कि दोनों को साथ में बिठाए, दोनों सभाओं को उसको संबोधित करे और करने के बाद वो किसी नतीजे पर पहुँच जाए। तो दोस्तों, अब ये बताइए कि ये वीडियो आपको कैसा लगा होगा, लगा होगा। आपका बिल्कुल आ, कल की तरह ये शिकायत ज़रूर रही होगी कि मैं बहुत फास्ट बोल रहा हूँ और बहुत तेज़ बोल रहा हूँ। दोस्तों, ये मजबूरी है कि इतना फास्ट बोलने बोलने के पीछे मजबूरी है कि मैं ये कोशिश कर रहा हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा जो है क्वेश्चन आंसर जो है वो हमारे सामने हो जाए और रिवीजन हो जाए, क्योंकि अगर इसको बहुत आसान से बोला जाए तो एक डेढ़ घंटा तक तो ज़रूर जा सकता है। आ, दोस्तों बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आपने मेरे साथ ये वक्त गुजारा और कहीं ना कहीं ये बहुत फ़ायदा आपको ही पहुंचाएगा, मुझे भी पहुंचाएगा, मेरा भी रिवीजन हो गया और आपको भी कुछ बातें ज़रूर मिल गई होंगी। ऐसा नहीं है कि आप भी तैयारी कर रहे हैं, और लिहाजा आपके पास भी कोई इससे रिलेटेड कोई अगर जानकारी हो तो आप भी मुझे शेयर करें, कुछ बात बताएं, कुछ क्वेश्चन करें। तो इससे होगा कि सीखने सिखाने का जो सेशन जो चलता है उससे काफ़ी कुछ फ़ायदा होता है। I hope कि आपको अच्छा ही लगा होगा। ख़ुद भी देखें और दूसरे दोस्तों को भी दिखाएं और मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब भी करें। खुदा हाफिज़, फिर हम कल मिलते हैं। खुदा हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम, गुड नाइट।